हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel one to one classes पे। मार्क्स verification होता क्या है, कैसे होता है और क्या इसमें मार्क्स बढ़ते हैं भी या नहीं बढ़ते, बात करेंगे आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पर। क्योंकि जो लोग सोच रहे हैं कि उन्हें मार्क्स verification के लिए डालना है तो कैसे अपलोड करना है उसके बारे में तो कल पता चलेगा। 16 से ऑनलाइन हो जाएगा, कैसे करना है सब कुछ गाइड करेंगे हम, टेंशन बिल्कुल मत लेना। फिलहाल मार्क्स verification होता क्या है और इसको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्या फायदे हैं क्या नुकसान है, मार्क्स बढ़ते नहीं बढ़ते, इन चीजों पर हम लोग दोस्तों आज फोकस करने वाले हैं। ठीक है, ये हमारे आज के सवाल है। सबसे पहले बता दूं आप लोगों को, एक छोटी सी नोटबुक के थ्रू, यहाँ पर आपके सामने नोटबुक आ रही है पूरी बाकायदा बोर्ड के एग्जाम है यार, पिछली बार के बच्चे की बोर्ड के एग्जाम की नोटबुक है, ये उसका सेट है, ठीक है, ये उसका सब्जेक्ट है, उसके नोटबुक के थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ मार्क्स verification का मतलब क्या है। ठीक है, बाकायदा बोर्ड की नोटबुक है पूरी पूरी। ठीक है, चलिए दोस्तों बता दूं आप लोगों को कि हर नोटबुक के बाहर एक ये टेबल बनी हुई होती है, इसको हम कह के चलते हैं केजिंग। इस केजिंग का आपके verification के साथ बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। क्या रिलेशन है बता दूं आपको। देखिए इस केजिंग के अंदर आपके सामने question one, question two, question three, question four, question five, six, seven, eight, ten ऐसे करके दे रखे हैं। पिछली बार थर्टीन क्वेश्चन आए थे इकोनॉमिक्स में, बस जस्ट इकोनॉमिक्स एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, जो भी सब्जेक्ट था उसमें थर्टीन क्वेश्चन आए थे। ठीक है, उसमें शुरू के दो क्वेश्चन, सॉरी शुरू के हमारे पांच क्वेश्चन दो दो मार्क के थे, ये सारे के सारे क्वेश्चन टू मार्क के थे। उसके बाद ये सारे क्वेश्चन हमारे थ्री मार्क के थे और ये बचे कुचे हमारे क्वेश्चन थे फाइव मार्क ईच। ठीक है, तो फाइव या फिफ्टीन, थ्री फाइव या फिफ्टीन और ये टेन, टोटल फोर्टी मार्क्स था। ठीक है, फोर्टी मार्क्स का पेपर था। ठीक है, अब केजिंग का मतलब जो verification ऑफ मार्क्स है उसमें केजिंग चेक करी जाती है। अब ये केजिंग का मतलब क्या हुआ, देखिए इस केजिंग को, ये जो केजिंग आपके सामने नजर आ रही है, सारे जो मार्क्स नजर आ रहे हैं, ठीक है, सीबीएसई के जो इवैल्यूएटर्स होते हैं जिनको ये काम दिया जाता है, वो यहाँ पे नोटबुक का नंबर लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद उनके पास एक्सेल शीट में ये फॉर्मेट बना हुआ है, उन्हें क्वेश्चन के मार्क्स फीड करने हैं कि क्वेश्चन वन में टू मार्क्स हैं, क्वेश्चन टू में टू मार्क्स हैं, क्वेश्चन थ्री में टू मार्क्स हैं, क्वेश्चन फोर में भी टू मार्क्स हैं, क्वेश्चन फाइव में भी टू मार्क्स हैं, क्वेश्चन सिक्स में थ्री मार्क्स हैं, ऐसे ऐसे करके वो सारे क्वेश्चन करेंगे एंट्री करने के बाद, और लास्ट में टोटल लिखा आ जाएगा कि टोटल कितना है, थर्टी सेवन है। ठीक है, दिस इज कॉल्ड verification. तो verification में आपकी नोटबुक चेक होगी। क्या चेक होगी कि देखिए क्वेश्चन वन के टू मार्क्स हैं, ठीक है, और क्वेश्चन टू के भी टू मार्क्स हैं। यहां से ये चेक करके हाँ भाई क्वेश्चन वन, ये जो टिक लगा हुआ है ना, ये इसी चीज का लगा रखा है कि हाँ जी हमने अंदर की केजिंग चेक कर ली है, बाहर अंदर के मार्क्स सेम है। हर क्वेश्चन के मार्क्स को चेक करके इंश्योर करा जाएगा कि ये सब कुछ ठीक है या नहीं है। ठीक है, तो केजिंग को चेक करना जो भी प्रोसेस है उसको हम लोग verification कहते हैं। तो verification में कुछ नहीं होगा, नोटबुक जरूर खुलेगी आपकी और नोटबुक में बस आपकी इस केजिंग को चेक करा जाएगा कि क्या अंदर के मार्क्स और बाहर के मार्क्स सेम हैं या नहीं है, या फिर बच्चे को जो मार्क्स ऑनलाइन अपलोड करे गए हैं 37 और यहां पर भी 37 है या नहीं है, बस इस बात को चेक करा जाता है। वैसे तो इस verification में मार्क्स के चेंज होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि ये जो नोटबुक आपके सामने केजिंग है ये अप्रोक्सीमेटली 7 टू 8 टाइम्स चेक होती है, 7 से 8 बार इस केजिंग को चेक करा जाता है, ठीक है। उसके बाद एक्सेल की शीट तैयार करके फिर इसको चेक करा जाता है। उसमें चांसेस हो जाते हैं 0.1% मान लो ह्यूमन एरर है, हो जाता है। बहुत कम बच्चों के, बहुत कम बच्चों के ही इस केजिंग के अंदर या verification के अंदर मार्क्स में चेंज आता है। लेकिन हाँ, कुछ बच्चे हमारे पास पास रिकॉर्ड में ऐसे रहे हैं जिनके मार्क्स इस प्रोसेस के थ्रू भी बहुत अच्छे खासे इंक्रीज हुए हैं। पिछली बार एक बच्चे के अप्रोक्सीमेटली 27 मार्क्स इंक्रीज हुए थे, किसी बच्चे के 8 मार्क्स इंक्रीज हुए थे, किसी के 7 मार्क्स हुए थे। अ, मेरे लिए कह पाना बहुत आसान है क्योंकि पिछली बार बहुत सारे बच्चे, कम से कम अराउंडली मैं कहूँ तो 10 टू 12,000 बच्चों के टच में था या 10 टू 12,000 बच्चों को गाइड कर रहा था। कई बच्चों ने, कई हजारों बच्चों ने अप्लाई करा, उसके हिसाब से मेरे पास बच्चों के कमेंट्स आए या बच्चों ने पर्सनली मुझे मैसेज करके बताया कि सर हाँ मेरे मार्क्स चेंज हुए, मेरे मार्क्स इतने से इतने हो गए। तो ये सब हमारा डिस्कशन चलता रहा बच्चों के साथ। इसलिए कहना मेरे लिए बहुत आसान है कि हाँ चेंजेस आए और उन चेंजेस को ऑब्जर्व करा गया, ठीक है। फिलहाल चांसेस कम है, बहुत ज्यादा चांसेस नहीं है, लेकिन हाँ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है कि मार्क्स verification में आपके मार्क्स चेंज हो जाएं। तो इसमें प्रोसेस क्या है पूरी पूरी वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल जो मेन चीज है वो बता दूं आप लोगों को, verification का प्रोसेस आपका 16 मई से खुल रहा है और 20 मई तक चलेगा। मेरी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि प्लीज सभी को इसके बारे में बता देना, ये ट्वेल्थ और टेंथ दोनों के लिए है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स इसके लिए अवेयर नहीं रहते और वो 20 के बाद, 20 के बाद कांटेक्ट करेंगे कि सर प्लीज कुछ करिए कि verification ऑफ मार्क्स हो जाए, नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी है कि आप 16 से 20 के बीच में ही ये काम करें, बहुत ज्यादा जरूरी है। और अगर आपके पास ये काम करने के लिए टाइम नहीं है तो हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टीम को कॉन्टैक्ट करने का नंबर आपको मैं दे रहा हूँ यहाँ पर, आप इस नंबर पर व्हाट्सअप पे मैसेज कर दीजिए, आपको कॉल कर लिया जाएगा, ठीक है, आपको हम खुद कॉल कर लेंगे और जो भी रिक्वायरमेंट्स होगी आपकी वो लेकर हम लोग आपके बिहाफ पर ये सारा काम खुद करेंगे। बहुत नॉमिनल चार्जेस के साथ ये सारा काम हम खुद कर देंगे, बस आपको कोऑपरेट करना है। ये सारे प्रोसेस, आप लोग बिजी हैं तो कोई बात नहीं, हम लोग बिजी नहीं है, हम ये सारी प्रोसेस आपके बिहाफ पे करेंगे और रिवैल्यूएशन भी आपकी करा देंगे बिना किसी दिक्कत के। तो verification कराना सबसे पहला स्टेप है। बिना फर्स्ट स्टेप लिए, आई रिपीट, बिना फर्स्ट स्टेप लिए आप सेकंड स्टेप पर नहीं जा सकते, थर्ड स्टेप पर नहीं जा सकते। सोच रहे हो पैसा बचा लो, पैसा बचा लो, सीधा नोटबुक मंगा लो, ये पॉसिबल नहीं है। बार बार कह रहा हूं, आपको पहले verification कराना पड़ेगा, verification में चेंज आए या ना आए गॉड नोस। उसके बाद ही आप फोटोकॉपी मंगा सकते हैं। उसके बाद फोटोकॉपी मंगाने के बाद अगर आपको लगता है कि चेंजेस होने का स्कोप है, रिवैल्यूएशन का स्कोप बनता है, रिवैल्यूएशन के लिए हंड्रेड रुपीज पर क्वेश्चन के हिसाब से आप चैलेंज कर सकते हो। ठीक है, आप डायरेक्ट नहीं जा सकते, नहीं जा सकते, नहीं जा सकते, इस बात को ध्यान रख के चलेंगे। ठीक है, तो ये मैं आपको बता चुका हूं। एक चीज और सुन लीजिए, सिर्फ ये इसमें यहाँ लिखा भी भाई सी वाले पॉइंट को आप अच्छे से पढ़ लेना। वही लोग जो भाई verification के लिए अप्लाई कर रहे हैं वही लोग नोटबुक मंगा सकते हैं, कोई और नहीं मंगा सकते। ठीक है, जो भी चेंज आएगा इंक्रीज या डिक्रीज वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा और उसके बाद एक्चुअल मार्क्स उसके अकॉर्डिंग आएंगे। ठीक है, इस बात को ध्यान रख के चलना। कटने के चांसेस बहुत कम होते हैं, मार्क्स कटते बहुत कम हैं। 90% केसेस में अगर verification का रिजल्ट आता है, चेंज आता है तो पॉजिटिव ही आता है। बाकी एक आधा केसेस है यार आ भी सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है, लेकिन बहुत कम चांसेस है। तो प्लीज अगर आप verification के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सोच समझ के अप्लाई करना और आराम से अप्लाई करना और तसल्ली के साथ करना है, क्योंकि चेंज आए ना आए गॉड नोस। ठीक है, और बाकी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमारी टीम आपके लिए हमेशा अवेलेबल है। आप इस नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करिएगा प्लीज, और रिजल्ट जो भी होगा बेस्ट से बेस्ट हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much. और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा उन लोगों के साथ जिनको इस वीडियो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है दोस्तों। Thank you and God bless you all.